दोस्तों, आज मैं आपको एक कॉन्सेप्ट समझाने वाला हूँ जो कि बहुत ही सिंपल भी हो सकता है और कॉम्प्लिकेटेड भी हो सकता है उन लोगों के लिए जो लोग मार्केट में प्रॉपरली वर्क नहीं करते हैं। सो I wish कि आपके ये टॉपिक क्लियर हो जाने चाहिए। आज हम बात करेंगे उस चीज़ की कि जैसे मान लो हम कहते हैं हम ऑप्शंस की बात करते हैं। ऑप्शंस में लोग क्या कहते हैं ऑप्शंस के अंदर कि भाई हम या तो दो तरीके से काम कर सकते हैं, कॉल बाय कर सकते हैं या कॉल सेल कर सकते हैं। प्लस दो तरीके हो सकते हैं, हम कॉल को सेल करके चल सकते हैं, ऑप्शन सेलिंग, और पुट को भी सेल करके चल सकते हैं। तो दो तरीके ये हुए टोटल टाइप के जो फोर टाइप के ऑप्शंस में हम वर्क कर सकते हैं। क्लियर? अब बात आती है काम करना एक अलग बात है, उसके कॉन्सेप्ट को समझो। काफी सारे लोगों को ना ये प्रॉब्लम होती है कि जो चीज हम बाय कर रहे हैं, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो ऑप्शंस में ऑप्शंस बाइंग की बात करूंगा स्पेशली, ऑप्शंस बाइंग में आता है, उनको लगता है कि हमने एक सिक्सटी रुपीज की प्रीमियम को पे किया और वो सिक्सटी रुपीज आगे जाके सिक्स हंड्रेड बन जाए, कुछ ऐसा कर लिया जाए। एक्चुअल में ऐसा नहीं होता। आपको ये बात पता होनी चाहिए कि किस तरीके से हम इसकी वैल्यू निकाल सकते हैं, इन चीजों को कैलकुलेट कैसे किया जाता है। मान लो कोई चीज है, मान लो सीई हम कहते हैं, सीई कॉल यूरोपियन बोलते हैं, मान लो कॉल है, हम उसको बाय करना चाहते हैं, तो हमें ये बात ध्यान रखनी जरूरी हो जाती है जब हम इसको बाय करना चाहते हैं, लाइक डिलीवरी के लिए या फिर लॉन्ग टर्म के लिए, लाइक एक मंथ या फिर वीकली बेसिस पे, तो कितनी इसकी एक्चुअल वैल्यू है जिसको इंट्रिंसिक वैल्यू बोलते हैं, प्लस इसमें कितनी टाइम वैल्यू है। आप लोगों ने मेरे मुंह से भी और कई सारे ऐसे ट्रेडर्स हैं उनके मुंह से हमेशा सुना होगा कि भाई हम तो टाइम वैल्यू खाते हैं, हमें तो टाइम वैल्यू पे काम करना है। अभी टाइम वैल्यू क्या होती है यार, इसको कैसे खाया जाता है, कैसे एक ऑप्शन सेलर प्रॉफिट कमाता है, क्योंकि उसके जीतने के चांसेस 66% हो जाते हैं। कारण पता क्यों है? क्योंकि वो टाइम को अपने साथ लेकर चलता है, और जो इंसान टाइम के अपोजिट जाने की कोशिश करता है डेफिनेटली उसके साथ क्या होता है आप सबको पता ही है। तो आज मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे आप ये चीज आइडेंटिफाई कर सकते हो कि इसकी एक्चुअल वैल्यू क्या है। भाई अगर कोई चीज मान लो अभी 17,000 पे हमारी निफ्टी चल रही है, तो 17,000 पे निफ्टी चल रही है, तो हम उसकी कॉल को अगर बाय करते हैं तो उसकी एक्चुअल वैल्यू कितनी होनी चाहिए। अगर वो वैल्यू हमें पता लग जाए तो कितना ज्यादा बेटर काम हो जाए। अब इस चीज को पता कैसे करते हैं, ध्यान रखो, उसको हम लोग बोलते हैं एक्चुअल में इंट्रिंसिक वैल्यू। आप कहेंगे यार ये किस बला का नाम है, ये क्या बता रहे हो तुम, कहां पर ये एजुकेशनल वीडियो में इतनी ज्यादा चीजें घुसा रहे हो। एक्चुअल में दोस्तों मार्केट में काम करना है तो आपको ये सारी बातें पता होनी बहुत ही ज्यादा जरूरी है। जब हम ऑप्शन प्रीमियम की बात करते हैं तो हमें यहाँ पे दो चीजें मिलती हैं। मान लो मैं बोलता हूं कि भाई देखो मैं तुम्हें एक चीज दे रहा हूं और आज इसकी वैल्यू कितनी है, आज इसकी वैल्यू 70 पॉइंट्स है। कभी भी ध्यान रखना मार्केट में जब हम काम करते हैं ना तो रुपीज में बात नहीं करते हैं, लाइक ये थोड़ा अनप्रोफेशनल होता है। मैं चाहूंगा मेरे क्लाइंट जितने भी देख रहे हैं थोड़ा प्रोफेशनल वे में अगर हम बात करें तो कॉमन सी बात है कि अगर हम देखें तो यहाँ पे 70 पॉइंट एक कॉल का प्रीमियम है मान लीजिए। सो उसके अंदर दो चीजें काउंट होंगी। पहली होगी उसके टाइम वैल्यू कि कितना टाइम उसके पास अवेलेबल है, पहला पॉइंट।
दूसरी बात उसकी इंट्रेंसिक वैल्यू कि एक्चुअल में उसकी वैल्यू कितनी है भाई, वो किस चीज को काउंट कर रहा है। देखते हैं यहाँ पे मान लो मैंने बोला कि अभी कोई चीज है जिसका स्टॉक का प्राइस मान लो हंड्रेड रुपीज है, ठीक है, माफ करना हंड्रेड पॉइंट है, और जैसे ही ये टेन पॉइंट ऊपर जाएगा, कॉमन सी बात है, तो हमें प्रॉफिट होना काउंट होगा। तो हमने हंड्रेड की जो कॉल है उसका प्राइस अभी सेवेंटी पॉइंट दिख रहा है, तो एक्चुअल में इसका जो वैल्यू है वो कितनी होनी चाहिए। अगर अभी स्टॉक की वैल्यू मान लेता हूं मैं वन जीरो सेवन चल रही है, तो आपको ध्यान देना है कि वन जीरो सेवन में से आपको ये काउंट करना है कि इसकी एक्चुअल में इंट्रेंसिक वैल्यू कितनी है। अगर ये वन मंथ की प्रीमियम के साथ काम कर रहे हैं मंथली बेसिस पे, देखो इसका सिंपल सा फॉर्मूला काउंट कर सकते हो कि जो वैल्यू है आप क्या करो, जो स्टॉक की वैल्यू भी चल रही है उसमें से माइनस कर दो जिस पर्टिकुलर प्रीमियम पे आप काम कर रहे हो। मैं हंड्रेड की प्रीमियम पे काम कर रहा हूं तो यहाँ पे मेरी सेवन निकल कर आ गई। एक्चुअल में सेवन क्या है, हमारी ये इंट्रेंसिक वैल्यू बोल सकते हो, प्लस उसके बाद जो वैल्यू बची लाइक सिक्सटी थ्री पॉइंट्स जो बचे उसको आप कह सकते हो वो टाइम वैल्यू है। सो, इस तरीके से इस चीज को अगर आप आइडेंटिफाई कर लेते हो कि मैं किसी ऑप्शन की प्रीमियम को बाय करना चाहता हूं, बहुत सारे लोग ऐसे आते हैं भगवान भरोसे आते हैं। अब देखो भगवान हो सकता है उन्होंने ये वाला फॉर्मूला ना पढ़ा हो, वो कहेंगे भाई मेरा काम नहीं है ट्रेडिंग करना, तुमको ये बात समझनी चाहिए थी। तो उन लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि निफ्टी बैंक निफ्टी में ट्रेड करते हैं, एंड डेफिनेटली उनको ये बात पता होनी चाहिए कि हमारी एक्चुअल जो वैल्यू है उस पर्टिकुलर प्रीमियम की वो कितनी है। अब जैसे कि हम लोग बात करते हैं, तीन चीजों पर हम लोग फोकस करते हैं। तीन चीजें कौन कौन सी होती हैं? तीन चीजें बहुत ही सिंपल हैं। पहली बात, जहां पर प्राइस अभी है उसको हम बोल सकते हैं एट द मनी, ठीक है, एट द मनी काउंट किया जाता है। अब उसके ऊपर की तरफ बात करें, जो ऊपर की तरफ है उनको हम करेंगे आउट ऑफ द मनी, तो वहां पे अभी वैल्यू नहीं गई है, तो कॉमन सी बात है हम अभी तक वहां तक गए नहीं है। थर्ड पॉइंट काउंट की जाती है इन द मनी, ठीक है, तो इन द मनी की बात करें जहां पे वो वैल्यू जा चुकी है, ठीक है, लाइक स्टॉक का प्राइस उससे ऊपर ऑलरेडी जा चुका है, तो इनकी जो प्रीमियम की वैल्यू होगी उनके अंदर क्या चीज ज्यादा होगी, इंट्रेंसिक वैल्यू, और टाइम वैल्यू कितनी होगी, बहुत ही कम। अगर अभी टाइम वैल्यू बची भी है तो बहुत ही कम दी जाएगी। तो ध्यान रखना कि जब हमारी इन द मनी वाली वैल्यू की बात की जाती है तो इंट्रेंसिक वैल्यू इसमें बहुत हाई हो जाती है, और अगर आउट ऑफ द मनी की बात करें तो इसके अंदर इंट्रेंसिक वैल्यू बहुत ही कम होती है, मैक्सिमम इसके अंदर टाइम वैल्यू होती है, ठीक है। सो ये बात हमें पता होनी चाहिए। अब एट द मनी पे कोई चीज खड़ी है, मैंने बताया जैसे हंड्रेड रुपीज की कोई चीज है, हंड्रेड रुपीज की चीज के ऊपर प्रीमियम का प्राइस अभी कह सकते हो कि अभी हमें सेवेंटी पॉइंट दिख रहा है, तो सेवेंटी पॉइंट का मतलब ये नहीं है कि वो सेवेंटी पे ही रुकने वाला है। जब उसकी एक्सपायरी होगी, जिस दिन एक्सपायरी काउंट होगी, तो अगर मान लो अभी प्राइस हमारा चला जाता है वन ट्वेंटी, ठीक है, सो एक्चुअल में इस प्रीमियम का प्राइस कितना हो जाएगा, यहाँ पे केवल असली जो प्राइस है इसका वो कितना बचा, लाइक अगर आज ही मार्केट बंद हो जाए, जिस जगह पर प्री अभी प्राइस है वो प्राइस वहीं पर ही बंद हो जाए, देन डेफिनेटली क्या होने वाला है, इसका जो इंट्रेंसिक वैल्यू होगी वो ट्वेंटी पॉइंट रह जाएगी, प्लस जो हमारी फिफ्टी पॉइंट हमारी यहाँ पे बोल सकते हो जो टाइम वैल्यू थी उसको हम खाने की कोशिश करेंगे।
इसी तरीके से हम लोग करेंसी मार्केट में भी अपनी intrinsic value and time value को काउंट कर सकते हैं। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि करेंसी मार्केट जब हम काम करते हैं तो करेंसी मार्केट में ऑप्शंस के अंदर बहुत ज्यादा कम वॉल्यूम होती है। मेरे भाई, आपको वॉल्यूम से लेना देना क्या है, पहले तो मुझे इतना आइडेंटिफाई कर दो। अगर आपको ट्रेड लेनी है और आपकी ट्रेड एग्जीक्यूट हो पा रही है तो आपको प्रॉब्लम की कोई दिक्कत नहीं है। मैं क्या करता हूं, काफी टाइम वन ईयर आगे तक के, ठीक है, ट्रेड लेता हूं, तो उसके अंदर हो सकता है वॉल्यूम कम हो, बट मेरी जो ट्रेड होगी वो मैक्सिमम हंड्रेड लॉट्स तक के होने वाली है। अब हंड्रेड लॉट्स तक के लिए अगर वहां पे वॉल्यूम इतनी है, वहां पे देखा जाएगा तो दस दस हजार लॉट के अंदर काम किया जा रहा है, ठीक है। सो आप अपने हंड्रेड लॉट की ट्रेड लेने के लिए क्यों रोना चाहते हो? आप जाओ ट्रेड लो, समझ रहे हो? हमें अपने पे काम करना है। ये वही बात हो गई कि भाई पंद्रह लाख स्टूडेंट्स किसी चीज का फॉर्म भरते हैं, केवल हजार सिलेक्शन होते हैं। अब हजार सिलेक्शन होता है, आप हजार के पीछे क्यों भाग रहे हो भाई? तुमको तो एक सीट चाहिए ना, तो आप एक सीट के पीछे भागो ना। सो यही चीज यहाँ पे इंप्लीमेंट होती है। ये वॉल्यूम वाला लॉजिक करेंसी मार्केट में मानता हूं कि कुछ जगह पर वॉल्यूम्स कम होती हैं, बट वॉल्यूम से आपको कुछ खास लेना देना नहीं होगा, क्योंकि हम यहाँ पे डिलीवरी में बात करने वाले हैं। अगर मैं बात करूँ करेंसी की तो मैक्सिमम टाइम डिलीवरी में बात होती है, और अगर हम इंटरनेशनल मार्केट के फोरेक्स की बात करता हूं तो उसके अंदर इतनी ज्यादा वॉल्यूम होती है जो आपके ऑर्डर तुरंत लग जाता है, पर उनके लिए आपको कम से कम कह सकता हूं मैं सिक्स मंथ का एक्सपीरियंस होना बहुत ज्यादा जरूरी है। लोग इस बात को समझते नहीं है और डायरेक्टली फोरेक्स में उतर जाते हैं। फोरेक्स के अंदर मैंने पहले भी बताया है कि आपको यहाँ पे ई ए, ठीक है, यहाँ पे ई ए रोबोट्स होते हैं, एक्सपर्ट एडवाइस बोलते हैं उनको, उनको फॉलो करना पड़ता है। आप अपनी कोई भी स्ट्रैटेजी को इंप्लीमेंट कीजिए और करने के बाद में करना क्या है, देखो ध्यान से समझना। यहाँ पे मान लो आपका लैपटॉप है, आप 24 घंटे तो ट्रेड नहीं चला सकते, कॉमन सी बात है। तो आप यहाँ पे अपने वर्चुअल प्राइवेट सिस्टम वीपीएस आ जाता है कितने का, लाइक छह सौ रुपये महीना आपको मिल जाता है, तो उसको आप बाय कर सकते हो। उससे क्या होगा, पीछे की तरफ आपका एक कंप्यूटर हमेशा ओपन रहेगा जिसमें आप एम टी फोर सॉफ्टवेयर को ओपन करोगे, अपना ई ए रन करोगे, रन करने के बाद में क्या करोगे, फोन में लॉगिन करोगे, अपना देख लोगे क्या चीजें चल रही हैं, प्रॉफिट लॉस बनता रहेगा। बट जब हम ऑप्शन सेलिंग की बात करेंगे इंडियन मार्केट में, तो हमें इंट्रिंसिक वैल्यू को पहले फाइंड आउट करना है कि एक्चुअल में अभी जब मैं इसको खरीद रहा हूं आज के समय पर तो इसकी वैल्यू कितनी है और आने वाले समय में इसके टाइम वैल्यू कितनी होने वाली है, कितना ये गिरने वाला है। अगर इस ऑप्शन में मैं ऑप्शन सेलिंग कर रहा हूं तो ऑप्शन सेलिंग का मतलब सिंपल सी बात है, वो टाइम वैल्यू को खाने की बातें करता है, ठीक है। और टाइम वैल्यू अगर आप खाना सीख जाते हो देन डेफिनेटली आप सोते भी रहोगे ना मेरे दोस्त, तब भी प्रॉफिट बनता रहेगा। और ये इससे ज्यादा आई डोंट थिंक कभी दुनिया में कोई चीज होगी। अगर मैं बोलूं मुझे शेयर मार्केट में सबसे बेस्ट चीज क्या पसंद होगी, अगर मेरे अकाउंट में मान लीजिए मैं कहता हूं अच्छा खासा फंड में ग्रो कर लेता हूं और मेरा मानना है कि भाई मैं एक करोड़ के ऊपर मंथली अगर मैं दो परसेंट भी निकाल लेता हूं ना तो भी मेरा अच्छा खासा, मैं अच्छी खासी लाइफ जी सकता हूं। मेरा मानना ये नहीं है कि हमें सौ साल जीना, देखो ये मेरी पर्सनल थॉट है, हो सकता है लोग सौ सौ साल जीने की प्लानिंग कर रहे हो। मेरा मेन फोकस है कि अगर मैं सेवेंटी भी जीता हूं ना, वो सेवेंटी मेरे मजेदार होने चाहिए।
मुझे वहां पे पूरा कह सकते हो जो मैं चाहता था, जो मैं करना चाहता था, वो चीज करनी चाहिए, समझ रहे हो, मुद्दा वो है। तो वही चीज यहाँ पे इंप्लीमेंट होती है। अगर मैं बोलूं अगर किसी के पास फंड है तो वो ऑप्शन सेलिंग पे फोकस करे, और अगर कोई ऑप्शन बाइंग कर रहा है तो भाई देखो उसकी भगवान भरोसे है, क्योंकि ऑप्शन बाइंग को मैं अपने सभी क्लाइंट को खुला मना करता हूं, ऑप्शन बाइंग मत करो, मैं खुद नहीं करता हूं। आज तक मुझे तो ऑप्शन बाइंग से कभी ना कभी प्रॉफिट हुआ होगा, मुझे याद भी नहीं है, बट नुकसान ज्यादा होता है, समझ रहे हो। वहां पे सबसे दिक्कत की बात यह है, दुनिया की सबसे खतरनाक चीज जिसको हम लोग बोलते हैं टाइम, उसके अगेंस्ट हम लोग काम कर रहे हैं, तो लगता है टाइम के अगेंस्ट काम करने वाला कोई इंसान जीत सकता है। सो ये प्रॉब्लम काउंट होती है, समझ रहे हो। सो I wish की इंट्रिंसिक वैल्यू कैसे पता करते हैं, आप समझ गए होंगे कि इंट्रिंसिक वैल्यू होती क्या है, एक्चुअल में वो कितना ऊपर जाएगा और कितना नीचे जाएगा वो मैटर करता है। इस चीज को हमें ध्यान देना जरूरी हो जाता है और ये चीज हम ध्यान नहीं दे पाते। जैसे मान लीजिए अभी मैं बोलूं कि भाई अगर हमारी निफ्टी फॉर एग्जाम्पल, मैं काम करता हूँ निफ्टी के बारे में समझाता हूँ, क्योंकि लोगों को बहुत दिक्कत हो जाती है जब हम करेंसी पे करते हैं, क्योंकि वहाँ पे छोटे-छोटे पॉइंट्स में काम होता है। अगर मैं बोलूँ निफ्टी की मुझे कोई इंट्रिंसिक वैल्यू फाइंड आउट करनी है, मैं ट्रेड लेना चाहता हूँ, मैंने बोला कि अभी निफ्टी चल रही है sixteen thousand, sorry, seventeen thousand six ninety four के ऊपर हमारी निफ्टी चल रही है। मुझे पता लगाना है कि मैं क्या करना चाहता हूं, मैं एक देखना चाहता हूं कि 17,500 की जो सीई है उसके अंदर कितनी उसकी एक्चुअल वैल्यू है और अभी कितनी उसकी टाइम वैल्यू बची हुई है। मैं मान लो मैं बात करता हूं सितंबर मंथ की, ठीक है, अभी अगस्त कंप्लीट नहीं हुआ है, आज ट्वेंटी फिफ्थ अगस्त है, तो सितंबर मंथ के अंदर टाइम वैल्यू काफी ज्यादा होगी, कॉमन सी बात है, अभी होगी इसके अंदर, जबकि value in the money count हो चुकी है, बट फिर भी टाइम वैल्यू होगी क्योंकि वहां पे अभी टाइम है। क्लियर? तो अब हम बात करते हैं कैसे फाइंड आउट करेंगे। सबसे पहले आपको क्या करना है, 17,694 में से 17,500 को एग्जिट कर दीजिए। क्यों? क्योंकि हम जिस चीज को पता करना चाहते हैं, तो यहाँ पे हमें निकल के आया कि भाई हमारा 194 पॉइंट्स हमें निकल कर आता है। तो अगर हमारी प्रीमियम की वैल्यू, लाइक अभी प्रीमियम की वैल्यू मान लो चल रही है 511, जो कि मैंने अभी देखी है, वैल्यू बिल्कुल करेक्ट है। सो हमें पता कैसे लगेगा कि ये एक्चुअल में इसकी क्या सच में यही वैल्यू है? तो हम क्या करेंगे, हमें पता लगा कि एक्चुअल में कॉल की वैल्यू कितनी दिखा रहा है, इतनी। तो यहाँ पे दो चीजें हैं, time value plus intrinsic value. अब इंट्रिंसिक वैल्यू तो हमने काउंट कर ली कि कितना ज्यादा होना चाहिए, अगर आज ही मार्केट बंद हो जाए तो हमें कितना पॉइंट मिलने वाला है। तो इंट्रिंसिक वैल्यू यहाँ पे काउंट हुई है 194। सो हम क्या करते हैं, यहाँ पे टाइम वैल्यू काउंट करते हैं, तो टाइम वैल्यू हमें कितनी निकल कर आई, 317। तो मुद्दा यह है कि अगर आज हम इस प्रीमियम को शॉर्ट कर देते हैं आज ही, और अभी वैल्यू जबकि 694 जा चुकी है, तब भी हमें 317 पॉइंट का प्रॉफिट होने वाला है, because हमारे पास में 1 मंथ है जो कि हमें धीमे धीमे पैसा आता रहेगा। मानता हूं कि आप सोते रहोगे तब भी आपको चवन्नी चवन्नी आती रहेगी, बट मुद्दा वो है कि आती रहेगी।
क्लियर? सो ये चीज मैटर करती है ऑप्शन सेलिंग के अंदर इंट्रिंसिक वैल्यू निकालना, समझना। मतलब एक टाइम ऐसा आएगा दोस्तों, आप खुद ब खुद देख के समझ जाओगे कि अभी वैल्यू इतनी है, ये इतना दिखा रहा है तो इसमें टाइम वैल्यू कितनी है और इंट्रिंसिक वैल्यू कितनी है। ये कोई इतना बड़ा रॉकेट साइंस नहीं है, बट बहुत सारे लोगों को ये बात पता ही नहीं होती कि इंट्रिंसिक वैल्यू की कितनी ज्यादा अहमियत होती है। आप कोई चीज खरीद रहे हो, आपको दिख रहा है कि उसकी वैल्यू टेन पॉइंट्स है और वो अभी मुझे कह सकते हो सेवेंटी पॉइंट्स में मिल रही है, आप फिर भी उसको खरीद लेते हो। क्यों? सिक्सटी पॉइंट टाइम वैल्यू आप दे देते हो ऑप्शन सेलर को, समझ रहे हो? सो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है अगर आप ऑप्शन सेलिंग की तरफ देखना भी चाहते हो, आपको ये चीजें काउंट करनी आनी चाहिए। प्लस आज का जो क्वेश्चन है वो है थ्री लाइक माइनस थर्टी नाइन कितने होते हैं, कमेंट करके बताना। आई विश, एंड, uh, मैंने नंबर दिया हुआ है नीचे, मैसेज करके वहां पे बताओगे तो इट्स बेटर, ठीक है। सो आपको कॉमन सी बात है, अगर कोई भी किसी तरीके की कोई प्रॉब्लम है, इंट्रिंसिक वैल्यू फाइंड आउट करनी है, आई थिंक आज आप समझ चुके होंगे। एंड जो ट्रेड मैंने डाली है अभी तक की उसमें ना तो कोई ज़्यादा बड़ी movement I, so that's why educational content आपको दिया जा रहा है। किसी भी तरीके का कोई क्वेश्चन है ना तो नीचे कमेंट करो एंड, uh, अपने आप को अपग्रेड करते रहो, ठीक है, नॉलेज गेन करते रहो, दैट्स मैटर, ठीक है। सो इस तरीके से काम किया जाता है। सो मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो में। आई विश कि आपको वीडियो पसंद आई होगी।